गौलियर में दहेज में एसी और कार्ण नहीं लाने पर पती ने पत्नी से मार पीट कर उसके साथ आमानवी विवहार की सारी सीमान लांग दी पत्नी के साथ अप्राकृत तरीके से सारे दिख संबंद बनाए इतना ही नहीं धाई साल की बच्ची के साथ पत्नी को घर से निकाल दिया घर ना महराजपुरा के राधा कृष्ण कालोनी की है घर से निकाले जाने के बाद महिला ने काफी प्रयास किया कि उसका घर बचा रहे लेकिन पती वा ससुराल वालों पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा तो यह थाने पहुची महिला ने मामले की सिकायत की है पुलिस ने विवाहिता की सिकायत पर मामला दर्ज कर आरोपी की तलाश शुरू कर दी है सहर के पुरानी छाबनी निवासी 24 वर्स यह महिला ने सिकायत की है कि उसकी साधी वर्स 2019 में महराजपुरा थाना छेटर के राधा कृष्ण कालोनी निवासी एक युवक से हुई थी साधी के बाद जब हैससुराल पहुची तो कुछ माह तक सब ठीक ठाक चला और उसके बाद पती ने उसके माईके से एक कारवा एसी लाने की मांग करने लगा जिस पर उसने मा के अकेले होने और सिलाई की काम से खर्चा चलानी की बात कहते हुए दहेज लाने से इंकार कर दिया उसके बाद पती ने उसे प्रतारना देना शुरू कर दिया इसी बीच उसने एक बच्ची को जन्म दियाल लेकिन इसके बाद भी पती के विवहार में परिवर्तर नहीं आया महिला ने पुलिस को बताया कि दहेज की मांग के लिए उसके पती ने उसके साथ आम्मानवी विवहार किया है और उसके साथ अप्राकृतिक तरीके से संबंद भी बनाएं ऐसा करते समय वह उसके हाथ पैर बान देता था इससे उसे मांसिक और सारेरिक रूप से काफी परिशानी होती थी फिर भी रिस्ते को बचाने के लिए सब सहन करती रही महिला ने बताया कि जब उसने इसका विरोत किया और सासुराल वालों से मदद मागी तो उसके ससुर जेट वजेठानी ने उससे घर से निकाल दिया घर से निकाले जाने के बाद पेड़िता ने काफी प्रयास किया लेकिन बात नहीं वनी तो थाने में सिकायत की पुलिस ने पेड़िता की सिकायत पर मामला दर्ज कर लिया है इस मामले में महराजपुरा सरकल CSP रवी भदौरिया ने कहा कि महीला की सिकायत पर आरूपी पती वा सुसराल वालों की खिलाफ मामला दर्जकर आरूपियों की तलास सुरू कर दी है जल्दी आरूपियों को पकड़ भी लिया जाएगा पुरानी शावनी शेतर में रहने वाली एक विवायता ने अपने पती के विरुद्ध अप्राकरतिक दुषकर्म एवं मारपीट और दहिज प्रताणा की रिपोर्ट की है जिस पर से थाना महराजपुरा में घटना इस्तल होने से महराजपुरा में फाई यार की गई है और यह मिच्रा की जा रही है लेप्रोस्कोपी एवं प्रसूती रोग का अनुभवी चिकित्सकों के द्वारा उप्चार किया जाता है कैंसर के इलाज एवं ऑपरेशन अबरीवा के नैशनल हस्पिताल में उपलब्ध है नैशनल हस्पितल के संचालर डॉक्टर अखिलेज पतेल के द्वारा उपलब्ध करवाई जा रही है सभी सुविधाएं आइसमान से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करें मोबाइल नंबर 9691288560 या फिर संपर्क करें 756683551 पर हमारा पता है नैशनल हस्पितल समानतिराहा रीवा संपर्क करें 07662359974 या फिर संपर्क करें 860028859900 पर